नमस्कार स्वागत है आपका अब इंद भारत में मैं आपके साथ साक्षी गुपता आए बढ़ते हैं खबरों की और G20 में सामिल दुनिया के 29 देशों दीसदश और नुव अदिधी देश के सेरपा और राजनाईकों के सामने विश्व की सबसे लंबी पगड़ी को बांद कर राजिस्थान की अनूटी संस्कृती का परिशे दिया एक गंटे में सबसे ज़्यादा पगड़ी बांदने का था और एक गंटे में हमने 205 पगड़ी बना करें तो आज इस कला को लोगों के देश विदेश में पहुंचाने के लिए इसका परफिशन किया जा रहा है और एक ऐसे जीत्ती जाती जाती जो पगड़ी कला है जैसे ही जाती लोग धरम संस्कृती बदलती है उन सभी की पगड़ी बिन भिन होती है तो हम चाते हैं कि ये जुपला है और मैंसे के लिए जीवित रहे लोगों तक कॉर्श ची रहे और हमेशा लोग पगड़ी पहन रखें वारा एक आसा में लगा करीब साथ पगड़ी के कपड़े को मिला कर इसे तेयार किया गया था शुरू में जब पवन ने पगड़ी बांधना चालू किया तो किसी का ध्यान उन पर नहीं था लेकिन जैसे जैसे सिर पर पगड़ी का आकार बड़ा होता गया तो महा मोजूद सिर पर राजनयक भी आकर्चित हो गए दुनिया की महा सक्ति माने जाने वाले देशों के महमान दुनिया की सबसे बड़ी पगड़ी पहने विक्ति के साथ फोटो लेने से खुद को रोप नहीं पाई, उनके साथ आये सेकडो वाला अधिकारियों ने 20,000 को देखा विकानर के पवन व्यास के नाम दुनिया की सबसे बड़ी पगड़ी बांधने का रिकार्ड वर्ल्ड बुक ओफ रिकोर्ड लंदन में दर्ज है तो दुनिया की सबसे चोटी पगड़ी बांधने का रिकार्ड भी इंडिया बुक ओफ रिकोर्ड में दर्ज है सबसे चोटी पगड़ी एक मीटर लंदी और दो इंची चोड़े कपड़े से बनी हैं इसे भी G20 के सदस्यों को दिखाया गया था CT पेलेस में सबसे लंबी पगड़ी बांधने के बाद G20 के कुछ सदस्यों ने पगड़ी बांधने वाले पवन से बात की उनसे पूछा कि इतनी वज़नी पगड़ी सीर पर केसी सहन करते हैं तो इस पर पवन बोले ये पगड़ी तो हमारे सीर का ताज है हमारी जीती जाती संस्कृती का उधारन है पवन के नाम एक घंटे में सबसे जादा 205 पगड़ी बांधने का रिकार्ड भी दर्जी पवन सीयम असो गेहलोत से लेकर कई बॉलुवीड एक्टर की पगड़ी बांध शुके हैं वे बताते हैं कि जाती धर्म और संस्कृती बदलती है तो उनके साथ उनकी पगड़ी भी भिन्न होती जाती हैं जोदपुरी, मेवाडी, पंजाबी, गुजराती और हाडोती जैसे कई छेतर की पगड़ियां अलग-अलग पहचान हैं विदेशी महमानों के सामने दुनिया की सबसे बड़ी पगड़ी को बांधने के प्रतरसन का विचार भारत के सेरपा अमिताप कांत का था उन्होंने बताया कि राजिस्थान की कला संस्कृती देश विदेश तक जाए इसलिए अनुठा कारिकरम रखा जिसमें विदेशी महमानों के सिर पर भी साफेब बांदे गए उन्हें राजिस्थानी पोसाग पहनाए गई राजिस्थानी डान्स और मुजिक दिखाया गय विदार के लिए इतना ही खबरों का सिलसिला लगतार जानी है बने रहे हमारे साथ नमशकार झाल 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 झाल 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 झाल